Hello students, welcome to my channel, school fellow classes, 6th class का महत करेंगे, MLGWAL की बुक है ये, और chapter 14, practical geometry की exercise 14.1 का question number 3 करेंगे, 1 और 2 question की वीडियो मैंने channel पे upload कर दी है, अगर आपको requirement है, तो आप channel पे जाके उनको दीख सकते हैं, question 3 में given है, draw any circle, कोई भी circle draw करना है, and mark point, और point marks करने है, A, B और C, such as that, जैसे की ये given है, अब फर्ष्ट पार्ट में है, A is on the circle, A एक point बनाना है, circle के उपर, second part में है, B is in the interior of the circle, और जो B point है, वो circle के interior means under, ठीक है, ये part third में है, C is in the exterior of the circle, और जो C point है, वो circle के exterior का meaning होता है, बाहर, तो चलिए करते हैं, देखो, यहाँ पे ये तो given नहीं है, कि circle की कोई measurement है, आप जितना मर्जी बड़ा circle बना सकते हैं, ये मैंने pointer को रखा, और ये मैंने इसको एक ही बाहर में, या फिर आप light hand से, जितना भी बड़ा और जितना भी छोटा, जिस भी measurement का circle आप draw कर सकते हैं, ये एक circle draw कर दिया मैंने, ठीक है, अब ये बोला है, ए is on the circle, circle के उपर हमें a point बनाना है, अब ये उपर का मतलब है, ये जो इसकी boundary line, इसकी उपर हम कहीं भी a बना सकते हैं, यहां बना सकते हैं, कहीं भी बना दो, मैंने ये बना दिया, यहां a, ठीक है, ये इसका नाम दे दिया, a, on का मतलब उपर, second part में b is in the interior, b एक part बनाना है अंदर, वो आप कहीं भी बना सकते हो, यहां बना सकते हैं, यहां भी, अब c is in the exterior, c बनाना है भार, आप कहीं भी बना सकते हैं, यहां बना सकते हैं, यहां बना सकते हैं, as you wish, कहीं भी बनाओ, एक point लगा, और उसका c नाम दे सकते हो, ठीक है, तो ये था question number third question number four करेंगे next video में